प्रानिक हीलिंग के बारे में जब मैं पढ़ रही थी तो उसमें इस बात का जिक्र था कि प्रानिक हीलिंग के जरीए आप इमोशनली, फिजिकली, मानसिक तौर पर खुद को स्वस्थ कर सकते हैं और यह साइंटिफिकली प्रूवड है तो जब आप शरीर के साथ चक्रों की बात करते हैं उन चक्रों में उन चक्रों के थ्रू जो हमारा एनर्जी बैलन्स बनता है जब उसके संतुलन की बात करते हैं तो यह किस तरह से हील होता है इसके क्या प्रक्रिया है या किसी तरह का मेलिटेशन अगर आप हमारे दर्शकों को सजेस्ट करना चाहें देखे मिनाक्षी जी इसके पहले मैं शुरुआत करूं मैं सारे दिकज गुरू को प्नाना बन करती हूं और आज तक के लिए आज तक को भी धन्यवाद करती हूं हमें इस मंच पर लाने के लिए इस चर्च कि लेन == और रण की नियोओंहों पर बना हो है कि हमारी खुद की बॉड़ी झुक को हीनि करती है दूसरी है कि लाइफ फॉस्ट हमारे अंतर प्रान है प्राण शक्ती है तभी हम घीवित है तो अगर खुद की हमारी खुद'd की घृट जोरीकी शारीर की शमता है तो तो उर्जा से ही वो ठीक हो जाता है, अपने आप ही उसकी बोड़ी हील करने लगती है, तो यह क्या है जो हमारे अंदर जो उर्जा की कमी होती है, उसके कारण कुछ हमारे शारीरिक और जो भौतिक हमारे शरीर है, जो फिसिकल बोड़ी है हमारे ही लहीं हो पाती है, तो हम प इसमें दो चक्रों का उलंगन है, दो चक्रों को हम बात करते हैं, एक है रुदे चक्र जो हमारे चाती के मत्य भाग में हैं, दुसरा है हमारे सहस्रार चक्र, जो हमारे सर के उपर होता है, तो ये दो चक्रों को हम के द्वारा इसको कुछ इस तरह से अक्टिवेट करते हैं कि आप कोई सुखत घटना को याद करते हुए आपको रुदे चक्र पर ध्यान करना है और कोई और सुखत घटना को याद करते हुए आप सहसरार चक्र पर ध्यान देंगे किसी कितनी लोग आजकल पीडित हैं, कितनी लोग डुखी हैं, बहुत लोग अथाश हैं, जो दरे हुए हैं, उनको सब को हम ब्लेस करते हैं, आशिरवाद देते हैं, पहले हम रुदे के द्वारा, जब आप ये कह रहे हैं कि हम पूरी प्रिथवी को या हम जो लोग बिमार ह क्या हमारे खुद के अंदर इतनी किपैसिटी है कि हम किसी दूसरे को ब्लेस कर सकते हैं, आशिरवाद दे सकते हैं और उससे ठीक हो सकता है। ध्यान, मेडिटेशन, मेडिटेशन और स्वशन क्रिया ये जो जो तकनीक है प्रानिक हीलिंग में उससे आप अपने उर्जा को कहीं गुना बढ़ा सते हो और अपने आप को खुद को हील कर सकते हो। झाल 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 झाल